kangana ranaut को इस फेमस पर्सनालिटी ने कर दिया बुरी तरह स्लैम। कहा कि नफरत फैलाने वाली को जेल में जाना चाहिए। एक्ट्रेस के खिलाफ दर्ज हुई पुलिस कंप्लेंट। क्या है पूरी खबर, आइए जानते हैं। दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी के अध्यक्ष और शिरोमणि अकाली दल की नेता manjinder singh sirsa द्वारा अभिनेत्री kangana ranaut पर दिल्ली में देशद्रोह का केस दर्ज कराया गया है। शनिवार को अपने एक बयान में कंगना पर गुस्सा जाहिर करते हुए सिरसा ने एक्ट्रेस पर हमेशा भड़काऊ कमेंट करने का आरोप लगाया और उनकी मानसिकता को घटिया करार दिया। दरअसल टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा तीनों कृषि कानून बिलों को वापस लेने के बाद kangana ranaut के विवादित बयान पर अपना गुस्सा जाहिर करते हुए manjinder singh sirsa ने कहा कि एक्ट्रेस को या तो जेल में डालना चाहिए या फिर मेंटल हॉस्पिटल में। सिरसा का आरोप है कि kangana ranaut का बयान ओछी मानसिकता को दर्शाता है। इतना ही नहीं, उन्होंने आगे कंटिन्यू करते हुए कहा कि ये कहना कि खालिस्तानी आतंकवादियों के कारण तीनों कृषि कानूनों को निरस्त किया गया, ये किसानों का अपमान है, वो नफरत की एक फैक्ट्री है। इंस्टाग्राम पर उनके घृणित कंटेंट के लिए हम सरकार से सख्त कार्रवाई की मांग करते हैं। उनकी सुरक्षा और पद्मश्री को तत्काल वापस लिया जाना चाहिए। उन्हें या तो मानसिक अस्पताल में डाल देना चाहिए या फिर जेल में। इसके साथ ही manjinder singh sirsa ने अपने ट्विटर पर एक वीडियो के जरिए उनको स्लैम करते हुए बड़ी बात कह दी है। डालिए उस वीडियो पर एक नजर।
kangana ranaut जो कि निरंतर बहुत ही भद्दी शब्दावली का इस्तेमाल कर रही है सिखों के खिलाफ, नफरत फैला रही है। आज मैंने देश के राष्ट्रपति जी से भी आग्रह किया है, राष्ट्रपति जी जो आपने इसको पद्मश्री से सम्मानित किया, ये पद्मश्री की गरिमा को बहुत बड़ी चोट है। एक ऐसे इंसान को पद्मश्री देना जो हर वक्त नफरत फैलाता हो, दूसरे धर्मों के ऊपर हमला करता हो, उनको ये कहता हो कि जूते के नीचे कुचला गया था इनको, तो मैं उम्मीद करता हूं कि राष्ट्रपति जी जरूर इसके ऊपर पुनर्विचार करेंगे। साथ में ही कल हम महाराष्ट्र के गृह मंत्री से भी मुलाकात करेंगे, वहां के कमिश्नर पुलिस से भी मुलाकात करेंगे और कल मुंबई के अंदर फिजिकल कंप्लेंट देकर मुंबई खार पुलिस स्टेशन में kangana ranaut के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराएंगे। इस बार इस केस को कंक्लूजन तक लेके जाना, kangana ranaut की जमानत ना हो, kangana ranaut को जेल के सलाखों के पीछे जाना पड़े, इसके लिए दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी वचनबद्ध है। और मैं सभी जो kangana ranaut के फॉलोअर हैं उनसे भी कहना चाहता हूं, आपको ये जरूर देखना चाहिए, जब तो इसको मूवियों में पैसे बनाने हैं तब ये हिंदू मुसलमान ईसाई कुछ नहीं देखती, सबके साथ जाके खड़ी होती है, और जब इसको फॉलोअर चाहिए तो तब आपको इस्तेमाल करती है। और जो लोग मुझे धमकियां दे रहे हैं मैं उनको भी चेतावनी देना चाहता हूं, कल मुंबई में रहूंगा, खार पुलिस स्टेशन में भी जाऊंगा, जो तुम कर सकते हो कर लेना, लेकिन kangana ranaut को छोड़ने वाला नहीं हूं इस बार।
आपको बता दें कि सिरसा ने दिल्ली पुलिस के समक्ष एक्ट्रेस के खिलाफ दर्ज कराई गई शिकायत की कॉपी भी शेयर की है। फिलहाल देखना होगा कि आखिर इस पूरे मामले में क्या और कैसा होगा एक्ट्रेस kangana ranaut का रिएक्शन। इस न्यूज पर आप हमें बताएं अपनी राय। Also do like, follow and subscribe to Bollywood now on Facebook, Instagram and YouTube.